तो दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाले हैं, काफी हॉट टॉपिक चल रहा है कि share market की इनकम के ऊपर आखिर Tax कैसे लगाया जाता है इनकम Tax लॉ के हिसाब से। तो दोस्तों पूरा वीडियो में डिटेल में आपको समझाने जा रहा हूं, लेकिन इससे पहले हम वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि stock market में जो भी हम ट्रेडिंग एक्टिविटीज करते हैं उसकी क्लासिफिकेशन कैसे होती है। साथ ही बात करेंगे कि share market की इनकम को कौन से हेड के अंदर टैक्सेबल होता है, यानी कि उसको बिजनेस इनकम माना जाता है, कैपिटल गेन माना जाता है। तो इसमें बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन है, उसका सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। साथ ही मैं बात करने वाला हूं कितना कितना Tax लगाया जाता है stock market की इनकम के ऊपर, क्या ये एक इंडिविजुअल स्लैब रेट से टैक्सेबल होता है या फिर एक स्पेशल रेट से टैक्सेबल होता है। और दोस्तों साथ ही वीडियो के एंड में आपको बताने जा रहा हूं क्या कि अगर आपको लॉस होता है share market में तो उस केस में आपको क्या करना चाहिए। दोस्तों ये सारे पॉइंट वीडियो में डिटेल में समझाने जा रहा हूं, तो वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए आपसे कहता हूं कि वीडियो को आप पूरा देखें और स्किप ना करें। हो सकता है कि वीडियो थोड़ी सी लेंथी हो जाए, लेकिन ये वीडियो आपके लिए बहुत काम आने वाली है, आपको ये वीडियो से सॉल्यूशन मिलने वाला है, I am sure. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। नमस्कार, मैं DeepakBaisla आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मुझे मोटिवेट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नीचे लाल उसको दबाएं ताकि ऐसे वीडियो आपको टाइम टाइम पे मिलती रहे। और बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं, सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्लिक करके ज्वाइन कर लेना क्योंकि वहां आपको मिलेंगी अपडेट्स फाइनेंस और taxation की। देखिए टैक्सेबिलिटी समझने के लिए पहले हमें समझना पड़ेगा क्लासिफिकेशन है stock trading activities. Basically जो हम stock market में पैसा लगा रहे हैं वो एज हम इन्वेस्टर लगा रहे हैं या एज अ ट्रेडर लगा रहे हैं, क्योंकि काफी लोग ऐसे हैं जो इंट्राडे करना चाहते हैं, काफी सारे ऐसे सर हम तो लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो दोस्तों उसी की क्लासिफिकेशन यहाँ पे हमारी चार कैटेगरी में आती है। क्या क्या कि आप एज अ शॉर्ट टर्म में पैसा लगा रहे हैं तो उस पर क्या Tax लगेगा, उसका आईटीआर का कौन सा फॉर्म होगा, वो बात करने वाले हैं। लॉन्ग टर्म में हम क्लासिफिकेशन कर रहे हैं, लॉन्ग टर्म में पैसा लगा रहे हैं तो उस, उस वो सिनेरियो लॉन्ग टर्म का कम माना जाएगा, Tax रेट क्या होगा, आईटीआर में कौन सा फॉर्म हमें देखना है, और इंट्राडे और एफएनओ। तो गाइस ये पूरा वीडियो में डिटेल आपको उनको पहले मतलब समझाने वाला हूं और उसके बाद इनके Tax के बारे में बात करेंगे। तो पहले स्टार्ट करते हैं हम शॉर्ट टर्म का यहाँ पे मतलब क्या है इनकम Tax लॉ के हिसाब से। देखिए अगर आपने कोई भी शेयर अपने पास रखा, परचेज करा, उसको रखा और 12 महीने के अंदर बेच दिया, तो उसको इनकम Tax लॉ की लैंग्वेज में बोलते हैं, उसके ऊपर क्या हो गया, इनकम प्रॉफिट हो गया, जो उसको बोला जाएगा short term capital gain, right. 12 महीने के अंदर आपने कोई शेयर खरीदा और बेच दिया, उसको हमने कह दिया शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। अच्छा, इसकी कैलकुलेशन कैसे होती है सर ये बता दो, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन उसके ऊपर Tax क्या लगेगा। देखिए आपने जिस प्राइस पे शेयर बेचा, सेल प्राइस माइनस जो आपने उसको सेल करने में खर्चा करा वो माइनस हो जाएगा, माइनस परचेज प्राइस, तो आपका निकल के आ जाएगा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। अच्छा, जो खर्चे होते हैं ब्रोकरेज के, एसटीटी जो पे हुआ है, रजिस्ट्रेशन चार्जेस वगैरह, दोस्तों आप उसमें इसका बेनिफिट ले सकते हो, उसमें आपको यहाँ पे दिखा सकते हो एक्सपेंस ऑन सेल्स के अंदर उस अमाउंट को इंक्लूड कर सकते हो। तो आपको नेट ऑफ करके सेल प्राइस में जब हम माइनस करेंगे खर्चे, माइनस करेंगे परचेज प्राइस, तो आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन निकल जाएगा। अच्छा, अगर मैं बात करूं शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आपका दोस्तों टैक्सेबल होता है स्पेशल रेट से। हमारा कितना रेट है, 15% से हमारा दोस्तों टैक्सेबल होता है और ये हमारा सेक्शन 111 ए के हिसाब से टैक्सेबल होता है। देखिए मैं बात कर रहा हूँ stock market में लिस्टेड शेयर्स की बात कर रहा हूँ, अनलिस्टेड शेयर्स के यहाँ पे मैं बात नहीं कर रहा। जो आप stock market में पैसा लगा रहे हो वैसे सारे लिस्टेड शेयर्स होते हैं, राइट। तो आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन 15% से टैक्सेबल होता है, सेक्शन 111 ए के अंदर कवर होता है। अच्छा सर, इसके अंदर आईटीआर हमारी भरी जाती है, आईटीआर 2 आप फाइल करते हो शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन आपको कोई भी गेन होता है। नेक्स्ट दोस्तों हमारा long term capital gain income tax law के हिसाब से कब कहा जाता है। आपने कोई भी शेयर खरीदा, उसको अपने पास होल्ड करा और 12 महीने के बाद बेचा, तो उसको कहते हैं लॉन्ग टर्म। अब उसके ऊपर जो प्रॉफिट हुआ, उसके ऊपर जो गेन हुआ, उसको हम कह देते हैं long term capital gain, right. अब बात करते हैं कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन और उस पर Tax रेट का क्या प्रोविजन है। इनकम Tax लॉ के हिसाब से अगर आप उसकी कैलकुलेशन करते हैं दोस्तों, कैलकुलेशन तो सेम है, जैसे शॉर्ट टर्म निकाला ऐसे ही लॉन्ग टर्म है। सेल प्राइस माइनस जो आपने खर्चा करा सेल्स के ऊपर माइनस परचेज प्राइस, तो आपका आ गया लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। आपने जब भी शेयर खरीदा और उसको एक, एक साल के बाद बेचा, उस पर जो आपने खर्चा करा, आपने ब्रोकरेज पे करी, आपने सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन Tax पे करा, रजिस्ट्रेशन चार्जेस पे करा, या कुछ भी आपने सेल पे जो भी एक्सपेंस करा है उसको आप यहाँ पे अलाउ ले सकते हो, उसका खर्चा आप क्लेम कर सकते हो। तो आपका अकॉर्डिंगली क्या निकल जाएगा, यहाँ पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन निकल जाएगा। लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपका इंडेक्सेशन का बेनिफिट यहाँ पे नहीं लेंगे, क्योंकि मैं बात कर रहा हूं सेक्शन 112 ए वाले शेयर्स के बारे में, जो कि हमारे लिस्टेड होते हैं या हमारे कोई इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड के जो शेयर्स होते हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ, राइट। तो उस केस में आपका यहाँ पे स्पेशल Tax रेट लगता है 10% का, और वो भी कब, 1 लाख से ऊपर वाले अगर आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ है। इसका मतलब यहाँ पे सेक्शन 112 के हिसाब से अगर आपका 1 लाख रुपए तक का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है सेक्शन 112 में, तो उस केस में आपको उस पर कोई भी Tax नहीं देना, वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। 1 लाख से जितना ऊपर है उस पर आपको 10% Tax देना पड़ेगा। इसका मतलब लेट्स सपोज मैंने फाइनेंशियल ईयर 23-24 में अपनी आईटीआर फाइल कर रहा हूं, उसमें मेरा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो गया 1.5 लाख रुपए 112 ए वाला, तो मुझे 1 लाख की तो छूट मिल गई 112 के अंदर, 112 ए के अंदर मेरा एग्जेम्प्ट हो गया, तो बाकी 50,000 के ऊपर मुझे 10% Tax यहाँ पे पे करना है। और गाइस इसके लिए भी आपको आईटीआर 2 फाइल करनी होती है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के लिए। अब नेक्स्ट जो सबका फेवरेट है सर, इंट्राडे और एफ एंड ओ की कैसे होती है Tax, कैसे टैक्सेबिलिटी करते हैं, जो कि सबसे ज्यादा टिपिकल है दोस्तों, और सबसे ज्यादा इसमें आपको हेल्प लेनी पड़ सकती है किसी भी प्रोफेशनल की। तो आप किसी की प्रोफेशनल की गाइडेंस के बाद ही इंट्राडे और एफ एंड ए की जो भी ट्रांजैक्शन आप कर रहे हैं, जितना भी आपका इनकम आ रहा है, लॉस आ रहा है, और उसकी आईटीआर फाइल करने बैठ रहे हैं, तो प्लीज किसी प्रोफेशनल की हेल्प जरूर ले। इवन आप हमारी टीम से भी बात कर सकते हैं, नीचे के नंबर पे कॉल कर सकते हैं। तो इंट्राडे का यहाँ पे क्या मतलब हुआ, जो भी पर्सन सेम डे में खरीद रहा है और बेच रहा है, या तो उसने सुबह खरीदा एक घंटे बाद बेच दिया, सुबह खरीदा या शाम को जब मार्केट बंद होने से पहले बेच दिया, यानी कि सेम डे में जो वो अपनी नॉक ऑफ कर रहा है ट्रांजैक्शन, शेयर सुबह खरीद के बाद में बेच देता है, किसके लिए, प्रॉफिट कमाने के लिए। जितना वो रिस्क भी ले रहा है प्रॉफिट भी कमा रहा है दोस्तों। यहाँ पे क्या हो जाएगा, हमारा इंट्राडे हो जाएगा, और इंट्राडे को यहाँ पे इनकम Tax लॉ के हिसाब से बिजनेस इनकम माना गया है, स्पेक्यूलेटिव बिजनेस इनकम, यानी कि एक सेपरेट बिजनेस यहाँ पे बताया गया है, स्पेक्यूलेटिव बिजनेस इनकम।
ऐसे दोस्तों मैं बात करूं एफएनओ की, तो एफएनओ का मतलब है जिसमें आप ट्रेडिंग करते हो फ्यूचर ऑप्शंस के अंदर, तो उसके अंदर भी आपका क्या रहता है, एफएनओ में आप पैसा जो इन्वेस्ट करते हो, लॉट में पैसा लगाते हो, बहुत पैसा लगाते हो, राइट, तो उसके अंदर दोस्तों आपका क्या ट्रीट किया जाता है, वो आपका बिजनेस ट्रीट किया जाता है। एफएनओ को भी बिजनेस इनकम माना गया, लेकिन एक नॉर्मल बिजनेस माना गया है। जैसे इंट्राडे को स्पेकुलेटिव बिजनेस माना गया ना, ऐसे ही एक एफएनओ को क्या माना गया, नॉर्मल बिजनेस। जैसे आप बाकी के बिजनेस करते हैं, कोई मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस कर रहा है, कोई प्रोफेशनल है, कोई ट्रेडिंग का, होलसेल का बिजनेस कर रहा है, ऐसे ही एफएनओ की जो बिजनेस इनकम है उसको क्या मानेंगे, नॉर्मल बिजनेस इनकम। अच्छा, अगर मैं टैक्सेबिलिटी की बात करूं तो गाइस आपके जो एफएनओ और इंट्राडे की जो ट्रांजेक्शन आप करते हो, जो भी उस पर प्रॉफिट आप कमाते हो एफएनओ इंट्राडे में, वो आपका इंडिविजुअल स्लैब रेट से टैक्सेबल होता है। मतलब इस केस में आपका कोई भी स्पेशल रेट नहीं है। और आपके लिए इस केस में क्या आईटीआर थ्री आपको यहाँ पे फाइल करनी होती है एफएनओ इंट्राडे के लिए, और साथ ही जो भी आपने खर्चा करा है इंट्राडे एफएनओ के लिए, आप उस खर्चे को क्लेम कर सकते हो अपनी बिजनेस इनकम निकालने के लिए इंट्राडे और एफएनओ के लिए। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है, लॉस हुआ है सर stock market में तो क्या करना चाहिए, आईटीआर फाइल करें, क्योंकि सर लॉस ही तो हुआ है, क्या करना है आईटीआर फाइल करके। या जब मन में आता है सर आईटीआर फाइल नहीं करेंगे तो क्या प्रॉब्लम होगी या कुछ हमें कुछ हम गंवा सकते हैं। तो गाइस वैसे तो मैंने डिटेल में इसके लिए पूरी ये वीडियो बना रखी है कि अगर आपको लॉस है share market में तो आपको आईटीआर फाइल करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। दोस्तों आप इस वीडियो को रेफर कर सकते हैं, पूरा मैंने डिटेल में समझाया है तो रिपीट हो जाएगा हमारा जो कंटेंट है, आप इस वीडियो को रेफर करें, आपको डिटेल में पता लग जाएगा लॉस के बारे में। अच्छा, अब हम बात करते हैं दोस्तों जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि सर अब आपने कहा कि काफी लोगों को कंफ्यूजन है कि हम share market की इनकम को हम बिजनेस इनकम दिखाएं या फिर कैपिटल गेन इनकम की इनकम दिखाएं। देखिए दोस्तों काफी सारे लोगों का यहाँ पे अलग अलग पर्सपेक्टिव रहा है। इवन इनकम टैक्स लॉ के अंदर भी काफी सारे केसेस हुए हैं जिसके अंदर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने भी माना है कि भाई कोई दिक्कत नहीं है, कोई अगर अपने अपने शेयर्स को अगर स्टॉक दिखा रहा है, अपने शेयर्स को अगर वो अपना स्टॉक दिखा रहा है तो उस केस में उसको वो बिजनेस इनकम ट्रीट कर सकता है कि अगर आप उसको एज अ स्टॉक रख रहे हो, अपने शेयर्स को as a stock in trade दिखा रहे हो और जब उसको बेचते हो तो आप उसको बिजनेस इनकम दिखा सकते हो। और ऐसे अगर अपने शेयर्स को आप एज अ इन्वेस्टमेंट दिखा रहे हो अपनी बुक्स में और उसको बेचते हो तो उस केस में उसको आप कैपिटल गेन दिखा सकते हो। तो गाइस ये यहाँ पे देखा जाए तो सबका एक अलग अलग पर्सपेक्टिव है और डिपेंड करता है कि आप जो भी एक सिस्टम फॉलो करें कि आपने अपने शेयर्स को स्टॉक इन ट्रेड दिखाया तो फिर आप उसको वैसे ही प्रोसेस को फॉलो करें ताकि कल को अगर डिपार्टमेंट से कुछ भी नोटिस आता है तो उसके अगेंस्ट में आपके पास एक स्पेसिफाइड क्या हो, एक रीजन हो कि देखिए भाई हमने स्टार्टिंग से ही ऐसे करता है। और खुद इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने पुराने केसेस के अंदर यही बोला है, जितने भी केस लॉज आए हैं, कि आप उसको जो भी आप ट्रीट कर रहे हैं ना, चाहे आप उसको एज अ स्टॉक दिखा रहे हैं या उसको आप इन्वेस्टमेंट दिखा रहे हैं, तो आप उसी सिस्टम को फॉलो करते रहे कंटिन्यू सालों साल तक। तो ये आपने ध्यान रखना है। हालांकि मैंने आपको अपना पर्सपेक्टिव बता दिया है कि आपको अगर इंट्राडे और एफएनओ है तो उसको बिजनेस इनकम मानेंगे, इंट्राडे को स्पेकुलेटिव बिजनेस मानेंगे, एफएनओ को हम क्या मानेंगे उसको, एक नॉर्मल बिजनेस मानेंगे जिसको हम आईटीआर थ्री में लेके जाएंगे, बिजनेस ट्रीट करेंगे, और वहीं पे अगर आप शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उसको कैपिटल गेन मानेंगे। तो गाइस आशा करता हूं कि मैं अपने पॉइंट पे क्लियर हूं। अगर फिर भी आपको कुछ भी क्वेश्चन है कि कैसे टैक्सेबिलिटी में आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रही है share market में इनकम के अंदर, तो गाइस हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, हमारी टीम आप तक पहुंचकर उसका रिप्लाई करेगी। और आशा करता हूं कि वीडियो आपने कुछ ना कुछ एक सोल्यूशन दिया होगा वीडियो ने आपको, तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मुझे मोटिवेट करने के लिए हमेशा की तरह चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.